आज शिवरात्रि है और आज हम आपको बताएंगे कि सबसे पहले किस धाम से शुरू हुआ था शिवलिंग का पूजन और यहाँ जागृत रूप में विद्यमान है भगवान शिव। नमस्कार, मेरा नाम है आकांक्षा चौहान और आप देख रहे हैं the Newswala network. जैसा कि हम सब जानते हैं कि विश्व प्रसिद्ध Jageshwar Dham देवभूमि Uttarakhand में अपार आस्था का केंद्र है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार सबसे पहले शिवलिंग का पूजन Jageshwar Dham से ही शुरू हुआ था। यहाँ भगवान शिव जागृत रूप में विद्यमान है। Jageshwar Dham 12 ज्योतिर्लिंगों में से 8वें स्थान पर है। जगत गुरु आदि शंकराचार्य ने यहाँ आकर इसकी मान्यता को पुनः स्थापित किया था। अल्मोड़ा से 38 किलोमीटर दूर देवदार के घने जंगलों के बीच Jageshwar Dham स्थित है। जागेश्वर मंदिर समूह में 125 छोटे बड़े मंदिर हैं। इनका निर्माण 7वीं से 18वीं शताब्दी के बीच माना जाता है। ये मंदिर भगवान शिव और अन्य देवी देवताओं को समर्पित है, जिसमें योगेश्वर, मृत्युंजय, केदारेश्वर, नवदुर्गा, सूर्य, नवग्रह, लकुलीश, बालेश्वर, पुष्टि देवी और कालिका देवी आदि प्रमुख हैं। कत्यूरी शासकों ने 7वीं शताब्दी से 14वीं शताब्दी के बीच इन मंदिरों को बनाया था और इनका पुनर्गठन किया था। मंदिर समूह को इंडियन आर्कियोलॉजिस्ट सर्वे में देहरादून मंडल ने नेशनल प्रोटेक्टेड मॉन्यूमेंट घोषित किया है। इस प्रकरण में पंडित शुभम भट्ट ने बताया कि यहाँ स्थापित शिवलिंग 12 ज्योतिर्लिंगों में से 8वें स्थान पर है। जगत गुरु आदि शंकराचार्य ने यहाँ आकर मंदिर की मान्यताओं को पुनर्स्थापित किया। जागेश्वर मंदिर प्राचीन कैलाश मानसरोवर मार्ग पर स्थित है। मानसरोवर यात्री यहाँ पूजा अर्चना के बाद ही आगे बढ़ते हैं। यह मंदिर नागर शैली का है और यहाँ स्थापित मंदिरों की विशेषता यह है कि इनके शिखर में लकड़ी का छत्र बना है, जो बारिश और बर्फबारी के समय मंदिर की सुरक्षा करता है। जगन्नाथ मंदिर में भैरव को द्वारपाल के रूप में अंकित किया गया है। यही नहीं, जागेश्वर लकुलीश संप्रदाय का भी प्रमुख केंद्र है। लकुलीश संप्रदाय को शिव के 28वें अवतार के रूप में माना जाता है। चंद शासकों ने पूजा अर्चना की सुचारू व्यवस्था के लिए अपनी संपत्ति में से 365 गांव Jageshwar Dham को अर्पित किए थे। ये कहा जाता है कि मंदिर में लगने वाले भोग आदि की सामग्री इन्हीं गांव में से आया करती थी। जागेश्वर मंदिर में राजा दीपचंद और पवन चंद की धातु निर्मित मूर्ति के रूप में स्थापित है। Jageshwar Dham से कई अनूठी परंपराएं जुड़ी हैं, जैसे यहाँ श्रावण चतुर्दशी पर्व पर निसंतान महिलाएं पूरी रात हाथ में दीपक लेकर तपस्या करती हैं। महिलाएं एक ही मुद्रा में पालकी में बैठकर या दोनों पैरों पर खड़ी रहकर पूरी रात तपस्या करती हैं। अनुष्ठान कर रही मल-, महिलाओं के परिजन उनकी देखरेख करते हैं। अगले दिन सुबह मंदिर पूजा के समय पुजारी महिलाओं के अनुष्ठान की समाप्ति कराते हैं। इनके साथ ही कई तरह के अनुष्ठान के लिए लोग यहाँ आते हैं। ऐसे ही अन्य जानकारी लेने के लिए हमारे साथ जुड़े रहें और देखते रहें the Newswala network. धन्यवाद।